हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? All good? Okay, so my name is Kartik Gautam and I taught you MP economy from today onwards. Vivek sir ने बता दिया है आपको, ठीक है, चलो बढ़िया है। uh, आप सभी के पास सिलेबस है? सभी के पास सिलेबस एट प्रेजेंट है, ठीक है। तो एक बार सिलेबस को ओपन कर लीजिए, है ना। डायरेक्ट शुरू करने से पहले थोड़ा सा सिलेबस पे हम डिस्कशन कर लेते हैं कि एमपी इकोनॉमी का सिलेबस किस तरह से मेंशन किया गया है, और उसके बाद फिर हम शुरू करते हैं डिस्कशन, है ना। आप में से ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जो मेनली इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड के हैं या साइंस बैकग्राउंड के? कितने साइंस बैकग्राउंड वाले स्टूडेंट हैं आप में से? ठीक है, और इकोनॉमी वाले कितने हैं? आप सब कॉमर्स वाले हो आप लोग? मैथ्स, बायो, बायो वाला कोई है? चलो, तो हो सकता है कि इकोनॉमी में कुछ टर्मिनोलॉजीज आपको इन जनरल पता ना हो, तो मैं वो बेसिक टर्मिनोलॉजीज को भी इंट्रोड्यूस कराता जाऊंगा, ठीक है। तो जब भी कहीं पे भी कोई टर्मिनोलॉजी आएगी तो पहले मैं उसका मीनिंग बता दूंगा, तो कोशिश करिएगा कि आप उसका मीनिंग लिख लें, है ना। इन जनरल फर्स्ट चैप्टर में ही थोड़ा सा कुछ ऐसी टर्मिनोलॉजीज होंगी जो कि आपने नहीं सुनी होंगी, क्योंकि अभी आपने इंडियन इकोनॉमी भी नहीं पढ़ा है, है ना, तो आप उस टर्मिनोलॉजी से जनरली ब्रीफ नहीं होंगे। तो मैं उसका मीनिंग आपको बता दूंगा, उसमें आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हम पहले सिलेबस पे बात कर लेते हैं। अगर आप सिलेबस पे ध्यान दोगे अपने, है ना, तो सबसे पहले प्रीलिम्स के सिलेबस पे आप ध्यान दो। आपके प्रीलिम्स सिलेबस में यूनिट सिक्स में मेंशन है एमपी एंड इंडियन इकोनॉमी। अगर सिलेबस नहीं है तो ये ले लो यहां से, अभी फिलहाल के लिए ले लो, शेयर कर लो। किसके पास नहीं है वहां शेयर कर लेना प्लीज। तो यूनिट सिक्स में क्या मेंशन है? एमपी और इंडियन इकोनॉमी मेंशन है। अब अगर आप ध्यान दें तो आपके यूनिट सिक्स का जो सबसे पहला पॉइंट है, वो सबसे पहला पॉइंट क्या दिया हुआ है वहां पे? Current situation of Madhya Pradesh, है ना। वैसे इन जनरल ऑफिशियल सिलेबस में करंट की स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, तो current situation of Madhya Pradesh and Indian economy. अब करंट सिचुएशन में हमको क्या पढ़ना है? करंट सिचुएशन में हमको ये पढ़ना है कि प्रेजेंट कंटेक्स्ट में मध्य प्रदेश का स्टेटस क्या है, मध्य प्रदेश की इकोनॉमी का स्टेटस क्या है, कि मध्य प्रदेश में कितनी ग्रोथ रेट है, एग्रीकल्चर सेक्टर का क्या कंट्रीब्यूशन है, इंडस्ट्रियल सेक्टर का क्या कंट्रीब्यूशन है, है ना, सर्विस सेक्टर का क्या कंट्रीब्यूशन है, टूरिज्म में कितनी ग्रोथ रेट है, है ना, और थोड़ा बहुत एमपी के करंट के बजट का रेफरेंस। तो इन जनरल अगर आप ध्यान दो तो आपका जो पहला टॉपिक है it is completely a data based, कि सिर्फ और सिर्फ आपको इसमें डेटा और फिगर्स याद करने हैं, अपार्ट फ्रॉम दैट इसमें और कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब जब हम बात करते हैं सेकेंड चैप्टर की, तो सेकेंड चैप्टर में दिया गया है पॉपुलेशन, and human resource development, है ना। तो जो पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन के अंडर में हम डिस्कस करेंगे सेंसस ऑफ मध्य प्रदेश, ठीक है। पॉपुलेशन या डेमोग्राफी मीन सेंसस। अब अगर आप ध्यान दो और आपने अगर प्रीवियस फाइव सिक्स इयर्स के पेपर देखे होंगे प्रीलिम्स के, तो हर साल एक क्वेश्चन जरूर आता है और वो क्वेश्चन कहाँ से होता है? सेंसस से होता है, either from the census of India और from the census of Madhya Pradesh. तो सेंसस ऑफ मध्य प्रदेश एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है आपके एमपी इकोनॉमी में। इन जनरल ये ह्यूमन ज्योग्राफी का पार्ट होता है, बट इसको इकोनॉमी में भी हम डिस्कस कर सकते हैं। तो सेंसस हम डिस्कस करेंगे। सेंसस में हम क्या पढ़ेंगे कि मध्य प्रदेश में पहली सेंसस कब कंडक्ट करी गई, मध्य प्रदेश में पॉपुलेशन कितनी है, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट कितनी है, लिटरेसी कितनी है, मैक्सिमम पॉपुलेटेड डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, है ना, S C S T population कहाँ पे है, अर्बनाइजेशन कहाँ पे है सबसे ज़्यादा। तो ऐसे कुछ फैक्चुअल डेटा है जो हमको डिस्कस करना है सेंसस के अंडर में। जब हम बात करते हैं एचआरडी की, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की, तो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के अंडर में हमको पढ़ना है मध्य प्रदेश में एजुकेशन, मध्य प्रदेश में स्किल और हेल्थ। ये पर्टिकुलर तीन टॉपिक हैं जो कि हमको किसके अंडर में डिस्कस करना है, एचआरडी के अंडर में डिस्कस करना है। तो जब हम एजुकेशन, स्किल और हेल्थ की बात करते हैं तो एजुकेशन में हमको मध्य प्रदेश में जो यूनिवर्सिटीज एस्टैब्लिश करी गई हैं आज तक उनके बारे में पढ़ना है, कौन सी यूनिवर्सिटी कहाँ पे लोकेटेड है, किस ईयर में करी गई। फिर मध्य प्रदेश में कितने मेडिकल कॉलेजेस हैं, मध्य प्रदेश में इंजीनियरिंग कॉलेजेस कहाँ कहाँ पे हैं। उसके बाद मध्य प्रदेश में ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हो गए, जैसे एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जहाँ पे आप सिलेक्शन के बाद जाते हो, नरोना एकेडमी, ठीक है। तो ऐसे जितने भी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है उनके बारे में पढ़ना है। फिर मध्य प्रदेश में एजुकेशन से रिलेटेड जो स्कीम्स लॉन्च करी गई हैं, ठीक है, जैसे गांव की बेटी योजना, लाडली लक्ष्मी योजना, ऐसी जितनी भी स्कीम्स हैं वो हमको कवर करनी है, क्योंकि स्कीम पे भी क्वेश्चन आता है। जैसे कि एमपीपीएससी प्रीलिम्स में पहले एक क्वेश्चन आया है, आई थिंक इन 2022 के प्रीलिम्स में, कि मुख्यमंत्री कन्यादान योजना का जो अमाउंट है वो कितना है। उस टाइम पे जनरली ये करंट अफेयर में था, क्योंकि मुख्यमंत्री कन्यादान योजना में जो गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश पहले फंड देती थी वो 51,000 था, फिर गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने बढ़ा के उसको 55,000 कर दिया। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। फिर जब हम बात करते हैं हेल्थ की, तो हेल्थ में भी वही सेम हमें चीजें पढ़नी है जो हम स्किल्स और एजुकेशन के अंडर में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर इसमें जो नेक्स्ट सेक्शन आता है, है ना, नेक्स्ट सेक्शन अगर आप ध्यान दोगे तो कुछ मेनली ऐसे बेसिक से टॉपिक हैं जो इन जनरल पढ़ाए जाते थे पहले भी और अभी भी पढ़ाए जाते हैं। जैसे हमको मध्य प्रदेश में एग्रीकल्चर डिस्कस करना है। एग्रीकल्चर में हम मध्य प्रदेश के क्रॉप जोन्स वगैरह डिस्कस करेंगे, क्लाइमेट जोन्स डिस्कस करेंगे, मध्य प्रदेश में जो फूड क्रॉप्स हैं वो किस किस डिस्ट्रिक्ट में प्रोड्यूस करी जाती हैं, मध्य प्रदेश में एग्रीकल्चर से रिलेटेड कौन सी स्कीम है, हॉर्टिकल्चर स्टेटस क्या है, एनिमल हस्बेंड्री स्टेटस क्या है।
Apart from that Madhya Pradesh में हमको फिर डिस्कस करना है इंडस्ट्रीज, कि मध्य प्रदेश में अलग-अलग इंडस्ट्रीज हैं, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है, फॉरेस्ट इंडस्ट्री है, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री है, ठीक है। ये सारी बातें हैं जो हमको इंडस्ट्रीज में करना है। लेकिन आपके सिलेबस में ये सारा जो सेक्शन हम डिस्कस करने वाले हैं ये पहले भी एमपी में पढ़ाया जाता था, बस फर्क इतना है कि जो न्यू सिलेबस एमपीपीएससी ने दिया है उस न्यू सिलेबस में ये टॉपिक को एमपीपीएससी ने यूनिट सिक्स के अंडर में ब्रीफली मेंशन कर दिया है। इसका मतलब यह है कि पहले जब पढ़ाया जाता था तो कोई गारंटी नहीं होती थी कि इस सेक्शन से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, कभी आ गया कभी नहीं आया। लेकिन अब इसको कंप्लीटली एक सेपरेट यूनिट बना के मेंशन कर दिया गया है। It means यहां से क्वेश्चन आने की पूरी गारंटी। अब तीन क्वेश्चन आए, चार क्वेश्चन आए या टेन क्वेश्चन आए, it doesn't matter, but question आएगा जरूर, ठीक। फिर अगर हम इसी में बात करें तो कुछ न्यू टॉपिक्स हैं जो कि सिलेबस में एड ऑन किए गए हैं, जो कि पहले सिलेबस का पार्ट नहीं थे। जैसे कि एक तो है सेल्फ रिलायंट या आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश, है ना। जैसे आपने सुना होगा आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर इंडिया, ठीक उसी लाइंस पे ये प्रोजेक्ट बेस्ड है जिसको कहा जाता है सेल्फ रिलायंट मध्य प्रदेश या आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश, ठीक। फिर एक और टॉपिक है इसके अंडर में, that is MSME, है ना, micro small and medium enterprises, ठीक। फिर एक टॉपिक है ODOP, one district one product, ठीक है, हर एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के अलग-अलग जो फेमस प्रोडक्ट है उसके बारे में पढ़ना है। और लास्टली एक टॉपिक है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। हालांकि ये sustainable development goals in general Indian economy में भी पढ़ाया जाता है, एनवायरमेंट इकोलॉजी में भी पढ़ाया जाता है, बट यहाँ पे जो हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पढ़ेंगे that we will be covering from the point of view of Madhya Pradesh, ठीक। तो इतना ओवरऑल सिलेबस है जो हमको एमपी इकोनॉमी के प्री में डिस्कस करना है। और जो पहला सेक्शन हम आज से शुरू करने वाले हैं that is current situation of Madhya Pradesh, है ना। तो जब हम मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो हमको थोड़ा सा ध्यान देने जैसा है यहाँ पे कि जो मध्य प्रदेश है वो एट द एंड एकदम हम अगर कहें तो कहाँ पे सिचुएटेड है, in the heart of India, है ना। मध्य प्रदेश को as a heart of India कहा जाता है और उसका सबसे बड़ा रीजन क्या है कि हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश कहाँ पे सिचुएटेड है, सेंट्रल इंडिया में सिचुएटेड है, जहां से नॉर्दर्न, सदर्न, वेस्टर्न और ईस्टर्न कनेक्टिविटी इजीली पॉसिबल है, ठीक। जब हम Madhya Pradesh as a state की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में हमें यह देखने को मिलता है कि ज्यादातर एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट है, है ना। यानी कि मध्य प्रदेश एक कैसा स्टेट है, आग्रेरियन स्टेट है। आग्रेरियन स्टेट का मतलब क्या होता है, the state which depend on agriculture sector. Generally तीन तरह के सेक्टर होते हैं, कौन-कौन से, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्जरी, है ना। ये कुछ बेसिक सी बातें हैं जो मैं आपको बताते जाऊंगा, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्जरी। जब हम प्राइमरी सेक्टर की बात करते हैं तो प्राइमरी सेक्टर इन जनरल वो सेक्टर होता है जहां पे कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी किसी नेचुरल रिसोर्सेज पे बेस्ड हो, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें तो प्राइमरी सेक्टर का एग्जांपल क्या है? एग्रीकल्चर सेक्टर है। एग्रीकल्चर सेक्टर किस पे बेस्ड है? नेचुरल रिसोर्सेज पे, दैट इज लैंड, ठीक है। माइनिंग ये भी किस पे बेस्ड है? लैंड पे बेस्ड है। फिशरी ये भी किस पे बेस्ड है? वाटर लैंड पे बेस्ड है। तो all such economic activities which are completely based on natural resources, such sector is known as primary sector, ठीक। फिर जब हम सेकेंडरी सेक्टर की बात करते हैं तो सेकेंडरी सेक्टर में क्या होता है? सेकेंडरी सेक्टर में इन जनरल प्रोसेसिंग होती है, जहां पे रॉ मटेरियल को किसमें कन्वर्ट किया जाता है? फिनिश प्रोडक्ट में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए एग्रीकल्चर सेक्टर में शुगर केन बनाई गई। अब शुगर केन से अगर शुगर प्रोड्यूस किया जा रहा है, it means that sugar is a part of secondary sector, यानी कि इंडस्ट्रियल सेक्टर का पार्ट है। और लास्ट में थर्ड आता है टर्जरी सेक्टर। टर्जरी सेक्टर को हम इन जनरल क्या कहते हैं? सर्विस सेक्टर भी कहते हैं। और टर्जरी सेक्टर जो है, है ना, वो किससे एसोसिएटेड है? हेल्थ, एजुकेशन, ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन। तो ये तीन सेक्टर हैं। और अगर देखा जाए तो जो मध्य प्रदेश की इकोनॉमी है वो मेनली किस पे डिपेंडेंट है? एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। इस वजह से हम मध्य प्रदेश को क्या कहते हैं? आग्रेरियन स्टेट कहते हैं। State which completely depend on agriculture for their economic activities. But इसका मतलब ये नहीं कि मध्य प्रदेश में इंडस्ट्रियल या सर्विस सेक्टर नहीं है। मध्य प्रदेश में इंडस्ट्रियल और सर्विस सेक्टर भी है, बट मेनली जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो ज्यादा डोमिनेट करता है स्टेट की इकोनॉमी को, ठीक। इसी में जब हम आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट हमको जो डिस्कस करना है इसके अंडर में, that is current situation of Madhya Pradesh in Indian economy. अब करंट सिचुएशन को डिस्कस करने से पहले कुछ टर्मिनोलॉजीज पे बात कर लेते हैं। जैसे हमने इस पे तो बात कर ली कि तीन तरह के सेक्टर होते हैं, ठीक है। इकोनॉमी में एक टर्म आता है दैट इज जीडीपी, सुना है कभी? क्या होता है जीडीपी? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ये तो फुल फॉर्म हो गया, मीनिंग क्या होगा? टोटल, ठीक है। जैसे मान लीजिए इंडिया की ही बात करें, हम कहते हैं ना कि इंडिया जो है वो फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है। कई बार आपने न्यूज में सुना होगा या न्यूज में ऐसा सुना होगा कि इंडिया भाई अब जो है वो 3.5 ट्रिलियन की इकोनॉमी बन चुका है, है ना। ये 3.5 ट्रिलियन क्या है? ये 3.5 ट्रिलियन इंडिया की जीडीपी है। तो अब क्वेश्चन आता है ये जीडीपी क्या होती है? तो इन जनरल जीडीपी का मीनिंग ये है कि किसी भी कंट्री के अंडर एक फाइनेंशियल ईयर में जो भी टोटल गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस किए जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं, उनकी टोटल वैल्यू को क्या कहा जाता है? जीडीपी कहा जाता है। फॉर एन एग्जांपल, ये फैन बनाया गया, टेबल्स बनाई गई, कैमरा बनाया गया, बोर्ड बनाया गया, तो ऐसे जितने भी गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस किए गए उनकी टोटल वैल्यू क्या कहलाएगी? जीडीपी कहलाएगी। ठीक है, तो जब हम बात करते हैं इंडिया की जीडीपी की, तो हम कहते हैं कि इंडिया की जीडीपी 3.5 ट्रिलियन की है। इट मींस ये टोटल वैल्यू है वो गुड्स और सर्विसेज की जो विद इन द इंडिया एक फाइनेंशियल ईयर में प्रोड्यूस किए गए हैं। फाइनेंशियल ईयर इन जनरल शुरू कब होता है? Financial year mainly starts from first of April and end on thirty first of March. ठीक है, तो इस टाइम पीरियड में जो भी गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस होंगे दैट इज जीडीपी। लेकिन हम क्या पढ़ रहे हैं? हम तो पढ़ रहे हैं एमपी इकोनॉमी। तो अब स्टेट की जीडीपी हो सकती है क्या? हो सकती है ना, स्टेट की भी जीडीपी हो सकती है। हम उसको इन जनरल क्या कहेंगे? एस जीडीपी, यानी स्टेट जीडीपी। अब स्टेट जीडीपी क्या होगी? जब हम जीडीपी की बात कर रहे थे तो जीडीपी में मैंने क्या कहा कि जो भी गुड्स एंड सर्विसेज कहां प्रोड्यूस किए गए हैं, within the boundary of a country. जो भी ओवरऑल इंडिया के अंडर में गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किए गए हैं that is GDP of a country. जब हम स्टेट जीडीपी की बात करते हैं तो स्टेट जीडीपी का मतलब क्या होता है? Whatever the goods or services are produced within the boundary of state in a particular financial year. Madhya Pradesh के अंडर में पिछले एक साल में जो भी गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ है उनकी टोटल वैल्यू को हम क्या कहेंगे? स्टेट की जीडीपी कहेंगे। ठीक है, तो 1 अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक मध्य प्रदेश में जो गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ है दैट इज स्टेट जीडीपी। क्लियर हुआ सभी को? कोई डाउट? प्लीज डाउट हो तो बिल्कुल हैंड रेज्ड कर लेना, पूछ लेना, मैं एग्जांपल दे के और समझा दूंगा, है ना। बट डाउट मत रखना कुछ भी अपने पास, क्योंकि इन जनरल यहाँ पे टर्मिनोलॉजीज फर्स्ट चैप्टर में ही आएंगी। सेकंड चैप्टर से इतने फैक्ट्स की बम्बार्टमेंट हो जाएगी कि सिर्फ चीजें हमें रटनी है, सिर्फ रट्टा लगाना है चीजों का, है ना, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ फैक्चुअल डेटा आएगा, है ना। यूनिवर्सिटी कब बनी, कहाँ पे है, बस ऐसी ही चीजें आएंगी। ठीक, क्लियर हुआ जीडीपी, स्टेट जीडीपी। अब इसमें हम आगे आते हैं, मैं ये लिखवा दूंगा आपको, आप इसकी टेंशन मत लो। नेक्स्ट एक और टर्मिनोलॉजीज आती है, that is per capita इनकम, शॉर्ट में जिसको हम क्या कहते हैं, पीसीआई कहते हैं। किसी ने सुना है पर कैपिटा इनकम? कभी स्कूल में पढ़ा होगा आपने, अगर सिविक्स वगैरह पढ़ी है आपने, सोशल साइंस में ये टर्म आता है पर कैपिटा इनकम। कोई बता पाएगा क्या होता पर कैपिटा इनकम? गैस कर दो। हाँ, पर पर्सन कितना अर्न कर रहा है। अगर हम सिंपल भाषा में देखें per capita income, per capita income का मतलब होता है the income earn by an individual person in a year. एक व्यक्ति एस्टिमेटेड तौर पे, एस्टिमेटेड का मतलब यहाँ पे यह है कि वो जो डेटा होगा, जो इनकम होगी इंडिविजुअल की, वो एग्जैक्ट नहीं होगी, एक एस्टिमेटेड होगी कि हाँ भाई आसपास इतना पैसा वो व्यक्ति कमा सकता है। तो पर कैपिटा इनकम का मतलब होता है the estimated income earn by an individual person in a year. अब पर कैपिटा इनकम को हम कैलकुलेट कैसे करते हैं? तो पर कैपिटा इनकम को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है total income of country divided by total population. तो जब हमको पर पर्सन डेटा फाइंड आउट करना पड़ता है तो हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो कंट्री की जो टोटल इनकम है, है ना, उसको हम क्या करेंगे, कंट्री की टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड कर देंगे। तो जो भी आंसर आएगा that will be the per capita income. ठीक, तो ये पर कैपिटा इनकम हम किस बेसिस पे निकाल रहे हैं, कंट्री के बेसिस पे। अब अगर मान लीजिए हमको स्टेट की per capita income find out करने की, मध्य प्रदेश में प्रति व्यक्ति आय कितनी है या मध्य प्रदेश में हर एक पर्सन कितना अर्न करता है, तो पहले तो थोड़ा इस बात पे ध्यान दीजिए कि जब हम पर कैपिटा इनकम निकालते हैं तो पर कैपिटा इनकम वो किसकी निकलती है, पूरी कंट्री की निकलती है, यानी उस कंट्री की ओवरऑल पॉपुलेशन इंक्लूड है। मतलब उस पॉपुलेशन में कहाँ की पॉपुलेशन इंक्लूड है, मध्य प्रदेश की भी पॉपुलेशन इंक्लूड है, है ना। तो अल्टीमेटली पर कैपिटा इनकम जो है वो थ्रू आउट द कंट्री की जो पॉपुलेशन है उसका इनकम स्टेटस शो कर रही, तो उसके लिए हमको अलग से स्टेट की पर कैपिटा इनकम निकालने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि वो जो पर कैपिटा इनकम कैलकुलेट करी गई है उसमें स्टेट की भी इंक्लूडेड है, है ना। अगर हम चाहें तो स्टेट की भी निकाल सकते हैं। स्टेट की निकालने के लिए क्या है, यहाँ पे कंट्री की जगह किसकी इनकम आ जाएगी, टोटल स्टेट की, और यहाँ पे टोटल पॉपुलेशन कंट्री की जगह किसकी पॉपुलेशन आ जाएगी, स्टेट की पॉपुलेशन। तो स्टेट की per capita income specifically count होगी। क्लियर हुआ? ठीक। फिर इसी में एक टर्म आता है फिस्कल डेफिसिट।
आप सबने बजट सुना है क्या कि बजट पेश करती है सरकार, है ना? तो जब सरकार बजट पेश करती है तो जैसे कि अभी कुछ मंथ्स पहले निर्मला सीतारमन जी ने बजट पेश किया था, तो जब बजट पेश होता है तो पार्लियामेंट में एक सबसे जो कॉमन यूज्ड वर्ड है दैट इज फिस्कल डेफिसिट। जो ऑपोजिशंस हैं, है ना, वो सबसे ज्यादा इस बात पे हंगामा करते हैं कि कंट्री का फिस्कल डेफिसिट बढ़ रहा है, कंट्री का फिस्कल डेफिसिट बढ़ता जा रहा है, लोन बढ़ता जा रहा है, इस बात को लेके सबसे ज्यादा डिस्प्यूट होता है, है ना। अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जब भी ये फिस्कल डेफिसिट न्यूज में आए या न्यूज़पेपर में आए तो थोड़ा इस पे ध्यान देना, ये बहुत ज्यादा टर्म यूज होता है पार्लियामेंट में। फिस्कल डेफिसिट का मतलब ये होता है कि जब सरकार अपना बजट बनाती है, या इन जनरल अगर हम अपनी ही बात करें, अगर हम अपना बजट बनाते हैं, है ना, तो हम मंथली बेसिस पे अगर बजट बनाते हैं तो हम क्या देखते हैं बजट में? दो चीजें देखते हैं, एक हमारी इनकम कितनी है और उस इनकम के बेसिस पे हमारे एक्सपेंडिचर कितने हैं। मान लो अगर हम सबकी इनकम मंथली फिफ्टी थाउजेंड रुपीज है, है ना, मान लेते हैं, हमारे बट एक्सपेंडिचर सेवेंटी थाउजेंड रुपीज है, तो इनकम और एक्सपेंडिचर के बीच में गैप हो गया, है ना, इनकम कम हो गई, एक्सपेंडिचर क्या हो गए, ज्यादा हो गए। बट अब हमको एक्सपेंडिचर तो पूरे फुलफिल करने पड़ेंगे, क्योंकि वो कहीं ना कहीं हमारी क्या है, एक बेसिक नेसेसिटी है, बट हमारी इनकम क्या है, कम है, तो वो ट्वेंटी थाउजेंड का गैप हम कैसे फुलफिल करेंगे, कहाँ से पैसा लेके आएँगे, क्या लेंगे हम, लोन लेंगे। तो वो जो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का गैप है, है ना, वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का गैप क्या कहलाएगा, फिस्कल डेफिसिट। फिस्कल डेफिसिट का मतलब है the difference between total expenditure and total receipts of a government is called fiscal deficit. और यहाँ पे जो गैप है, इस गैप को कैसे फुलफिल किया जाएगा, लोन के बेसिस पे। तो सरकार हर साल बजट बनाती है, हर साल इनकम और एक्सपेंडिचर शो करती है, और उस गैप को पूरा करने के लिए सरकार क्या करती है, लोन लेती है अलग-अलग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, वर्ल्ड बैंक वगैरह से, आरबीआई से या किसी अदर कंट्री से। और इसके चलते सरकार का जो फिस्कल डेफिसिट है वो क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है, लोन बढ़ता जाता है। तो जब भी बजट पेश होता है तो संसद में हंगामा होता है कि फिस्कल डेफिसिट बढ़ रहा है, ठीक है। तो इस पे थोड़ा सा ध्यान देना, ये फिस्कल डेफिसिट भी हम पढ़ेंगे तो स्टेट का भी फिस्कल डेफिसिट हो सकता है, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट अपना बजट अलग बनाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट का बजट क्या है, अलग बनता है। क्लियर? कोई डाउट यहां तक? पॉइंट्स क्लियर हैं? GDP, state GDP, per capita income and fiscal deficit. चलो ये चार टर्मिनोलॉजीज को लिख लो, फिर हम डायरेक्टली शुरू करते हैं। और इसके जो नोट्स है वो मैं कल आपको प्रोवाइड करा दूंगा, हैंडआउट्स, ठीक है। क्या नहीं, इकोनॉमिक्स में से उसके आए होंगे, इंडियन इकोनॉमी के मिले होंगे आपको, एमपी इकोनॉमी के नहीं मिले होंगे, है ना। हाँ चलो इसमें लिखो, पहले टर्मिनोलॉजीज लिख लो, टर्मिनोलॉजीज का मीनिंग लिख लो। पहली टर्मिनोलॉजी हमने कौन सी पढ़ी है? जीडीपी, है ना। तो जीडीपी का मीनिंग लिखना, पहले फुल फॉर्म लिख लो जीडीपी का विद इन ब्रैकेट में, gross domestic product, gross domestic product, और इसमें लिखना it refers to, it refers to, it refers to goods and services, it refers to goods and services, total goods and services लिख लेना, it refers to total goods and services, it refers to total goods and services produced, produced within the boundary of a country. It refers to total goods and services produced within the boundary of a country is called, within the boundary of a country is called GDP, is called GDP, is called GDP. Full stop. Next लिखना per capita income, per capita income, per capita income में लिखना it is an, it is an estimated income, it is an estimated income earned by an individual, it is an estimated income earned by an individual, it is an estimated income earned by an individual during a, during a particular financial year, during a particular financial year. ये फॉर्मूला कॉपी कर लेना जो बोर्ड पे दिया गया है। चलो आगे लिखना fiscal deficit, fiscal deficit, fiscal deficit में लिखना it refers to, it refers to A difference between, it refers to a difference between total expenditure, it refers to a difference between total expenditure and total receipts, and total receipts, total receipts, receipts मतलब यहाँ पे इनकम है, है ना? Total receipts. It refers to a difference between total expenditure and total receipts of a government, of a government during, of a government during particular financial year, of a government during particular financial year, of a government during particular financial year. Full stop. It means, it means that, it means that gap, it means that gap between expenditure, it means that gap between expenditure and receipts, the gap between expenditure and receipts fulfilled, fulfilled through loan or borrowings, fulfilled through loan or borrowings, fulfilled through loan or borrowings. Clear? चलो ये फॉर्मूला कॉपी कर लो, total expenditure minus total receipts. Clear? चलो आगे शुरू करते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट हमको मेनली डिस्कस करना है, अब वो हम आ जाते हैं डायरेक्टली डेटा पे, जो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट का इकोनॉमिक सर्वे डेटा था 2022 और 23 का, उसके अकॉर्डिंग हमको पढ़ना है मध्य प्रदेश में करंट स्टैटिस्टिक्स की मध्य प्रदेश में प्रेजेंट इकोनॉमिक डेवलपमेंट को लेके क्या सिनेरियो है, गवर्नमेंट के क्या-क्या इनिशिएटिव हैं। तो सबसे पहले जो हमको इसमें डिस्कस करना है that is budget of Madhya Pradesh, है ना। तो इन जनरल जब हम बजट की बात करते हैं तो वैसे तो स्टेट गवर्नमेंट जब बजट प्रिपेयर करती है और प्रेजेंट करती है तो जो बजट है वो पूरे फाइनेंशियल ईयर का होता है, है ना। यानी कि फर्स्ट ऑफ अप्रैल से लेके next thirty first of March तक के लिए गवर्नमेंट बजट प्रेजेंट करती है। लेकिन आप पॉलिटी में पढ़ोगे कि एक तो होता है full time budget. Full time budget मतलब जिसको हर साल सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट एक फरवरी को और state government last day of February को प्रेजेंट करती है और वो बजट पूरे ईयर के लिए एप्लीकेबल होता है, जिसको हम इन जनरल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहते हैं एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, है ना। हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे भी बजट टर्म नहीं यूज हुआ है, उसकी जगह क्या यूज किया गया है? एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट यूज किया गया है आर्टिकल 112 में। ठीक, अब होता यह है कि जिस ईयर भी इलेक्शन होने होते हैं स्टेट में या सेंट्रल लेवल पे, तो इलेक्शन की वजह से क्या होता है कि जो गवर्नमेंट मशीनरी है वो कुछ टाइम पीरियड के लिए इन जनरल पार्लियामेंट या लेजिस्लेटिव असेंबली की प्रोसीडिंग्स में ध्यान नहीं दे पाती है। जैसे अगर आप अभी ध्यान दो तो अभी कल क्या हुए हैं, लोकसभा इलेक्शन का जो लास्ट चरण था वो खत्म हुआ, वोटिंग हुई है ना। तो अभी तीन मंथ पहले जब निर्मला सीतारमण जी ने फरवरी में बजट प्रेजेंट किया था तो उन्होंने क्या कहा था कि ये फुल टाइम बजट नहीं है, ये कैसा बजट है, ये इंटरिम बजट है, यानी कि टेम्पररी बजट है। ऐसा क्यों कहा उन्होंने? ऐसा इसलिए कहा कि फरवरी में बजट पेश होता है और हमारे यहाँ कंट्री में अप्रैल में क्या थी, वोटिंग थी अप्रैल मई में, और कल क्या आने वाला है, इलेक्शन का रिजल्ट। मान लो बाय चांस एनडीए की गवर्नमेंट नहीं बनी, न्यू गवर्नमेंट बनी, तो अगर एनडीए की गवर्नमेंट पूरा बजट पास करके चली जाती तो जो न्यू फॉर्म्ड गवर्नमेंट होगी उसको फिर क्या करना पड़ता, एनडीए के हिसाब से जो एनडीए की पॉलिसी उसके अकॉर्डिंग काम करना पड़ता। ऐसा ही स्टेट में एप्लीकेबल होता है कि अगर स्टेट में जैसे लास्ट ईयर इलेक्शंस थे, है ना, बीजेपी की सरकार थी, लेकिन अगर बीजेपी की गवर्नमेंट कंप्लीट बजट प्रेजेंट कर देती तो सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या होता कि अगर मान लो इलेक्शन हार जाते, वो उनकी सरकार नहीं बनती और नई सरकार आती तो नई सरकार फिर उनके हिसाब से थोड़ी एक्सपेंडिचर रन करती स्टेट के, या सेंट्रल पे थोड़ी नई सरकार पुरानी सरकार के हिसाब से एक्सपेंडिचर रन करेगी। बट इस बात को समझो आप कि जो इलेक्शन है उसका जो पीरियड है वो तो थ्री टू फोर मंथ्स का है, लेकिन क्या थ्री टू फोर मंथ्स के लिए जो कंट्री या स्टेट के एक्सपेंडिचर्स हैं वो रुक जाएँगे क्या? वो तो नहीं रुकेंगे। जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उनको सैलरी देना है, पेंशन भी देना है, फार्मर को एमएसपी और सब्सिडी भी देना है, जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल रहे हैं उसका भी फंड रिलीज करना है। तो फिर ऐसे केसेस में गवर्नमेंट क्या करती है कि जब तक न्यूली फॉर्म्ड गवर्नमेंट नहीं स्टैब्लिश हो जाती, जब तक नई सरकार नहीं बन जाती है, तब तक के लिए टेम्परेरी बेसिस पे गवर्नमेंट क्या इंट्रोड्यूस करती है, इंटरिम बजट इंट्रोड्यूस करती है, ताकि जब तक नई सरकार ना बने, जब तक क्या होता रहे, जो कंट्री या स्टेट के एक्सपेंडिचर हैं वो रन करते रहें, है ना। तो इसीलिए ये इंटरिम बजट पेश किया जाता है। और मध्य प्रदेश सरकार ने भी क्या किया कि जब न्यू गवर्नमेंट बनी, जनवरी में गवर्नमेंट बनी, अब इमीडिएटली बजट तो पेश हो नहीं सकता है पूरा, क्योंकि बजट बनाने में, बजट को प्रिपेयर करने में near around two to three months का टाइम लगता है और फरवरी में न्यू बजट प्रेजेंट करना था। तो फिर मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने क्या किया, इंटरिम बजट प्रेजेंट किया फरवरी मंथ में 2024 में। मध्य प्रदेश के फाइनेंस मिनिस्टर का क्या नाम है, किसी को पता है? मिस्टर जगदीश देवड़ा। और ये कहाँ से हैं? ये मंदसौर से हैं, है ना। मंदसौर कॉन्स्टिट्यूएंसी से इन्होंने चुनाव लड़ा था। और ये जगदीश देवड़ा अभी क्या है, मध्य प्रदेश के फाइनेंस मिनिस्टर तो हैं, बट फाइनेंस मिनिस्टर के साथ साथ मध्य प्रदेश के डेप्यूटी सीएम भी हैं। मध्य प्रदेश में दो डेप्यूटी सीएम हैं, एक जगदीश देवड़ा और दूसरे राजेंद्र शुक्ला रीवा से, है ना, याद रखना। तो जगदीश देवड़ा ने इंटरिम बजट प्रेजेंट किया। अब वो इंटरिम बजट क्या है? इंटरिम बजट में इन्होंने वोट ऑन अकाउंट का यूज किया। अब वोट ऑन अकाउंट आप पॉलिटी में पढ़ोगे, वोट ऑन अकाउंट का मतलब होता है कि टेम्परेरी बेसिस पे सरकार जो है वो अपने अकाउंट से कुछ फंड विथड्रॉ कर सकती है अपने ओवरऑल एक्सपेंडिचर्स को रन करने के लिए। जैसे आपका बैंक में सेविंग्स अकाउंट है तो आपको जितनी भी जरूरत पड़ती है आप उतना पैसा विथड्रॉ कर लेते हो। ठीक ऐसे ही गवर्नमेंट का भी अकाउंट होता है और गवर्नमेंट को टेम्परेरी बेसिस पे जितने फंड्स की रिक्वायरमेंट है गवर्नमेंट उसको वन टाइम में क्या कर लेगी, विथड्रॉ कर लेगी, और उसी को क्या कहा जाता है, वोट ऑन अकाउंट कहा जाता है इन जनरल। अभी हम उतना टेक्निकलिटी पे नहीं जा रहे हैं, सिंपली सिर्फ इसलिए बता दे रहा हूं क्योंकि नोट्स में आपके ये टर्म्स आएंगे, ठीक है। तो जगदीश देवड़ा ने इंटरिम बजट प्रेजेंट किया और वो इंटरिम बजट का जो टोटल अमाउंट था, है ना, वो टोटल अमाउंट था 1.45 लाख करोड़ रुपीस, जो कि कितने टाइम पीरियड के लिए प्रेजेंट किया गया, 4 मंथ्स के लिए। फरवरी एंड में प्रेजेंट हुआ तो मार्च, अप्रैल, मई और जून, 4 मंथ्स तक के लिए गवर्नमेंट को अपने पूरे एक्सपेंडिचर किससे रन करने हैं, इस 1.45 लाख करोड़ रुपीस से रन करने हैं। इससे ज्यादा सरकार को पैसा नहीं मिलेगा और ना ही सरकार अपने अकाउंट से पैसा विथड्रॉ कर सकती है। क्लियर? तो ये 1.45 लाख करोड़ जो है ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे फैक्ट हो जाता है कि जो गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं जगदीश देवड़ा, उन्होंने जब इस साल इंटरिम बजट प्रेजेंट किया तो उस इंटरिम बजट की टोटल वैल्यू कितनी थी, ये एक फैक्ट प्रीलिम्स में आपसे पूछा जा सकता है। और टोटल वैल्यू कितनी थी, 1.45 लाख करोड़ थी। और ये इंटरिम बजट जो था ये कितने मंथ्स के लिए था, 4 मंथ्स के लिए था। क्लियर हुआ यहाँ पे?
कोई डाउट? ठीक। दूसरा पॉइंट ये है कि जब ये इंटरिम बजट प्रेजेंट किया गया तो इस बजट में स्टेट गवर्नमेंट ने ना तो कोई न्यू टैक्स इंट्रोड्यूस किया, यानी कि सरकार ने कोई नया टैक्स नहीं लगाया पब्लिक पे, ना ही गवर्नमेंट ने पहले से प्री एग्जिस्टिंग टैक्स को विथड्रॉ किया, यानी कि जो पहले से टैक्सेशन सिस्टम था मध्य प्रदेश में उसमें से ऐसा कोई भी टैक्स नहीं है जो सरकार ने अबॉलिश किया हो। तो ना ही सरकार ने न्यू टैक्स इंट्रोड्यूस किया, ना ही सरकार ने कोई प्री एग्जिस्टिंग टैक्स को विथड्रॉ किया, ना ही सरकार ने टैक्स रेट को इंक्रीज किया और ना ही सरकार ने टैक्स रेट को डिक्रीज किया। इन शॉर्ट, टैक्सेशन सिस्टम में गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने अपने इंटरिम बजट में कोई भी चेंजेस नहीं किए। सिर्फ इतना याद रखना है। क्लियर? इसके बाद गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने क्या किया कि कृषक उद्यमी योजना के लिए, कृषक उद्यमी योजना के लिए गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने यह डिसाइड किया कि फार्मर्स को free of cost pump sets distribute किए जाएँगे, है ना। कृषक उद्यमी योजना, कृषक इन जनरल मींस फार्मर, उद्यमी का मतलब होता है यहाँ पे एंटरप्राइजेस, है ना। तो जो फार्मर्स एंटरप्राइजेस है, जहाँ पे इन जनरल जो फार्मर्स है अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के लिए जो प्रोडक्ट्स परचेज करते हैं, जैसे हार्वेस्टर हो गया, है ना, पंप हो, पंप सेट्स हो गए, इरिगेशन के लिए जो इरिगेशन इक्विपमेंट्स हैं, तो मध्य प्रदेश सरकार ने एक स्कीम लॉन्च करी कृषक उद्यमी योजना इस बजट के अंडर में। और कृषक उद्यमी योजना के अंडर में मध्य प्रदेश सरकार मध्य प्रदेश के फार्मर्स को क्या करेगी, पंप सेट्स डिस्ट्रीब्यूट करेगी फ्री ऑफ कॉस्ट में। ऐसा सरकार क्यों? क्योंकि मध्य प्रदेश में जनरली जो फार्मर्स हैं दे आर क्वाइट वल्नरेबल, है ना, स्मॉल और मार्जिनल फार्मर है। अगर आप मध्य प्रदेश के फार्मर्स को पंजाब हरियाणा के फार्मर से कंपेयर करोगे तो आप इकोनॉमिक एस्पेक्ट में आपको एक लार्ज स्केल में डिफरेंस देखने का मिलेगा। Punjab Haryana farmers are very rich, है ना, but Madhya Pradesh farmers are quite poor. जैसे अभी कभी प्रोटेस्ट होगा ना इंडिया में, जैसे अभी कुछ समय पहले एमएसपी को लेके प्रोटेस्ट चल रहा था, तो आपने देखा होगा उसमें पंजाब हरियाणा का फार्मर कंप्लीटली पार्टिसिपेट करता, वेस्टर्न यूपी का फार्मर पार्टिसिपेट करता, मध्य प्रदेश बिहार राजस्थान का फार्मर पार्टिसिपेट नहीं करता। क्यों? क्योंकि अगर वो प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट करेगा तो फिर इकोनॉमिक एक्टिविटी कौन परफॉर्म करेगा, उसका घर कौन चलाएगा। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है। तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार जैसे स्टेट में यहाँ पे फार्मर्स को एडिशनली किसको सपोर्ट करना पड़ता है, गवर्नमेंट को सपोर्ट करना पड़ता है। ठीक, फिर इसी के अंडर में गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने एक और स्कीम शुरू करी, लाडली ब्राह्मण योजना। आपने एक स्कीम सुनी होगी मध्य प्रदेश में कुछ मंथ्स पहले काफी पॉपुलर हुई थी, है ना, जब इलेक्शन चल रहे थे, लाडली बहना योजना सुनी थी, मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना, जिसमें फीमेल्स के अकाउंट में जो गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश है वो पर मंथ बेसिस पे क्या करती है, एक हजार रुपए ट्रांसफर करती है, है ना। अभी भी पैसा ट्रांसफर कर रही है, अमाउंट बढ़ गया है, अब वन थाउजेंड से वन थाउजेंड टू फिफ्टी रुपीज हो गया है। हो गया क्या? अभी नहीं हुआ एप्लीकेबल, हो गया है ना? हाँ, तो ठीक उसी मॉडल पे based government of Madhya Pradesh ने एक स्कीम शुरू करी इस बजट के अंडर में, that is Ladli Brahmin Yojana. Ladli Brahmin Yojana के अंडर में गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश जो ब्राह्मण गर्ल्स हैं उनके ओवरऑल वेलफेयर के लिए, एजुकेशन और हेल्थ के लिए गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश उनको एडिशनल सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। और ये लाडली ब्राह्मण योजना के अंडर में गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने 9360 करोड़ रुपीस का टोटल फंड जो है वो अलोकेट किया है ना। और इस बात को ध्यान देना, ये जो one lakh forty five, अ, करोड़ रुपीस है, इसी में से वो फंड निकाल के गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने 9360 करोड़ रुपीस किसके लिए अलोकेट किया, लाडली ब्राह्मण योजना के लिए। यानी कि वो one lakh forty five thousand crore rupees जो है उसी में से ये पैसा अलोकेट किया गया, ये 9360 करोड़ रुपीस अलग से अलोकेट नहीं किया गया है। ठीक है, क्लियर हुआ सभी को? ठीक। फिर इसी के अंडर में अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने ये डिसाइड किया है कि कुछ एक्सीलेंस स्कूल ओपन किए जाएँगे मध्य प्रदेश स्टेट में। अब ये एक्सीलेंस स्कूल क्या होंगे? ये एक्सीलेंस स्कूल एक तरह से वो मॉडल स्कूल होंगे जो कि कहीं ना कहीं हर एक पर्टिकुलर फैसिलिटीज के साथ इक्विप्ड होंगे। इट मींस कि क्लासरूम प्रॉपर होंगी, डिजिटल बोर्ड्स अवेलेबल होंगे, एक्सक्लूसिव वॉशरूम होगी गर्ल्स और बॉयज के लिए, प्रॉपर लाइब्रेरी होंगी, प्रॉपर लेबोरेटरीज होंगी, है ना, प्रॉपर एजुकेशन करिकुलम होगा और प्रॉपर प्लेइंग ग्राउंड या स्पोर्ट्स फैसिलिटी अवेलेबल होगी। तो ऐसे पब्लिक एक्सीलेंस स्कूल हैं जो कि government of Madhya Pradesh state level पे स्टैब्लिश करेगी। ये प्रोविजन भी गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने अपने इंटरिम बजट में मेंशन किया। क्लियर हुआ सभी को यहाँ तक? ठीक। अब ये तो गवर्नमेंट के इंटरिम बजट की बात हो गई। अब इसके बाद जो हमको डिस्कस करना है वो है गवर्नमेंट का डेटा, कि गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश ने जो बजट पेश किया उसके बाद सर्वे भी किया, इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट भी पब्लिश करी। उसके अकॉर्डिंग मध्य प्रदेश में जीडीपी कितनी है, मध्य प्रदेश का जीडीपी ग्रोथ रेट कितना है, मध्य प्रदेश में फिस्कल डेफिसिट कितना है, मध्य प्रदेश में पर कैपिटा इनकम कितनी है। तो उसको शुरू करने से पहले दो टर्मिनोलॉजीज पे बात कर लेते हैं। एक होती है कांस्टेंट प्राइस और एक होती है करंट प्राइस।
कोई बता पाएगा कांस्टेंट प्राइस और करंट प्राइस में इन जनरल डिफरेंस क्या होता है? इकोनॉमी वाला है कोई? कोई भी नहीं? गैस करोगे? हाँ ठीक है, चलो मान लेते हैं। मान लो आप ये फैन परचेज करने गए मार्केट में, तो जब आप फैन परचेज करने जाओगे तो आप क्या इन जनरल पूछोगे? प्राइस पूछोगे, और उस पे जो एमआरपी वगैरह है या जिस पे भी फैन पर्टिकुलर जिस कॉस्ट पे भी मैन्युफैक्चर किया गया है उसमें प्रॉफिट वगैरह ऐड करके सेलर क्या करेगा, वो फैन आपको सोल्ड कर देगा। तो मान लो आपने पूछा कि इस फैन का पर्टिकुलर प्राइस कितना है और सेलर ने ये कहा इस फैन का प्राइस कितना है, थ्री थाउजेंड रुपीज है। ठीक है, वो थ्री थाउजेंड रुपीज जो है वो क्या है, करंट प्राइस है जिसपे आपको इन जनरल फैन सोल्ड किया जा रहा है। ठीक, अब आपने बोला कि मुझे करंट प्राइस पे फैन नहीं चाहिए, यानी आप एट प्रेजेंट जिस प्राइस पे फैन सोल्ड कर रहे हो मुझे उस प्राइस पे फैन नहीं खरीदना आपसे। आप सेलर से बोलते हो कि मुझे उस प्राइस पे फैन सोल्ड करो जिस प्राइस पे 2011-12 के फाइनेंशियल ईयर में सोल्ड किया जा रहा था। मतलब समझ रहे हो, मतलब ये कि प्रेजेंट का प्राइस नहीं, मैं कौन सा प्राइस पे करूंगा, मैं वो प्राइस पे करूंगा जो प्राइस फैन की कब थी, 2011-12 में थी। सेलर कहता है 2011-12 में फैन की प्राइस थी 1200 रुपीज। ठीक है, तो वो जो 1200 रुपीज है वो क्या है, कांस्टेंट प्राइस है, और जो 3000 रुपीज है वो क्या है, करंट प्राइस है। समझ में आया? तो कांस्टेंट प्राइस का मतलब होता है कि गुड्स और सर्विसेज की वो प्राइस जिसको हम किसी एक पर्टिकुलर ईयर के रेफरेंस में क्या कर रहे हैं, कंसीडर कर रहे हैं। हम किसी एक ईयर को एज अ बेस ईयर मान के उस ईयर की प्राइस को जब कंसीडर करते हैं गुड्स और सर्विसेज के लिए, तो वो क्या बन जाती है, कांस्टेंट प्राइस बन जाती है। लेकिन प्रेजेंट में जो इन्फ्लेशन है, जो महंगाई दर है, उसको ध्यान में रखते हुए जो गुड्स और सर्विसेज की प्राइसेस डिसाइड होती हैं, जिस पे वो मार्केट में कंज्यूमर को सोल्ड किया जाता है, वो प्राइस क्या होती है, करंट प्राइस होती है। क्लियर? तो अब किसी भी स्टेट या किसी भी कंट्री की जो जीडीपी है वो दो तरह से मेजर हो सकती है या दो तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि जीडीपी क्या है, GDP is total value of goods and services. तो गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू अगर मैं चाहूं तो प्रेजेंट यानी कि करंट ईयर के अकॉर्डिंग भी कंसीडर कर सकता हूँ। मैंने कहा ये फैन थ्री थाउजेंड का है, इट मींस ये जो गुड्स है इसकी वैल्यू मैं किस बेसिस पे कंसीडर कर रहा हूँ? करंट ईयर प्राइजेस के बेसिस पे कंसीडर कर रहा हूँ। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि गुड्स और सर्विसेज की वैल्यू जो है वो मैं किसी एक ईयर को रेफरेंस ईयर मान के, बेस ईयर मान के कंसीडर कर रहा हूँ, तो वो फिर कौन सी प्राइस कहलाएगी? कांस्टेंट प्राइस कहलाएगी। मैंने कहा 2011-12 में फैन की प्राइस 1200 रुपीस थी, तो मैं जीडीपी जो है वो कितनी कंसीडर कर रहा हूँ? 1200 कंसीडर कर रहा हूँ। तो जब हम जीडीपी को कैलकुलेट करते हैं तो उसमें गुड्स और सर्विसेज की वैल्यू को कंसीडर करते हैं। तो जब हम गुड्स और सर्विसेज की वैल्यू को कंसीडर करते समय किसी ऐसे ईयर की वैल्यू कंसीडर करें जो कि प्रेजेंट में नहीं है, किसी प्रीवियस ईयर की प्राइस थी, उस जीडीपी को हम क्या कहेंगे? जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइस। और जब हम जीडीपी कैलकुलेट करते समय गुड्स और सर्विसेज की प्रेजेंट वैल्यू को कंसीडर करते हैं, प्रेजेंट में जो महँगाई दर है, इन्फ्लेशन है, उसको ध्यान में रखते हुए हम जीडीपी कैलकुलेट करते हैं, तो वो क्या कहलाती है? जीडीपी एट करंट प्राइस कहलाती है। क्लियर हुआ सभी को? ठीक। तो मध्य प्रदेश में जो जीडीपी है कांस्टेंट प्राइस के बेसिस पे, that is thirteen lakh twenty two thousand crore rupees. कितनी है? Thirteen lakh twenty two thousand crore rupees है। किस बेसिस पे? कांस्टेंट प्राइस के बेसिस पे। मध्य प्रदेश में जो भी गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ उसमें हमने किस ईयर की प्राइस को कंसीडर किया? कांस्टेंट प्राइस को कंसीडर किया, किसी एक पर्टिकुलर प्रीवियस ईयर के प्राइस को कंसीडर किया। और वो ईयर कौन सा है? 2011 एंड 12। 11 12 को ही फॉलो किया जाता है इंडिया में और स्टेट में कांस्टेंट प्राइस के केसेस में। क्लियर हुआ? सॉरी, यहाँ पे डेटा गलत लिख दिया मैंने, ये six lakh forty three thousand है, six lakh forty three thousand. ठीक, क्लियर। अब हम बात करते हैं जीडीपी एट करंट प्राइस की। और जीडीपी एट करंट प्राइस कितना है? ये है thirteen lakh twenty two thousand crore rupees. कितना है? Thirteen lakh twenty two thousand crore rupees. आपको डिफरेंस दिख रहा है कुछ? हाँ, कांस्टेंट प्राइस में जीडीपी कितनी थी? 6.43 लाख करोड़, और करंट प्राइस में कितनी हो गई? क्या समझ में आ रहा है इस डिफरेंस से? डबल हो गई। कैसे? क्योंकि over a period of time महँगाई बढ़ी, प्राइजेस बढ़े गुड्स और सर्विसेज की। तो जब हम करंट प्राइस के बेसिस पे जीडीपी कंसीडर करेंगे तो प्राइजेस क्या हो जाएँगे? बढ़ जाएँगे। और कांस्टेंट यानी कि हम कुछ प्रीवियस पिछले सालों का प्राइस कंसीडर कर रहे हैं, तो पिछले सालों में तो जो प्राइस है गुड्स और सर्विसेज का वो क्या रहा? कम रहा। महँगाई दर क्या था? कम था। ठीक, अब ये तो हमने मॉनेटरी वैल्यू पे कंसीडर किया, मॉनेटरी वैल्यू पे कंसीडर किया मतलब हमने क्या कहा कि टोटल जीडीपी मॉनेटरी वैल्यू पे कितनी, मनी के टर्म्स में कितनी है। अब अगर हम ग्रोथ रेट की बात करें, है ना, तो मध्य प्रदेश का जो टोटल जीडीपी ग्रोथ रेट है करंट प्राइस के बेसिस पे दैट इज 16.43 परसेंटेज, है ना। मध्य प्रदेश में जीडीपी ग्रोथ रेट कितना है करंट प्राइस के बेसिस पे? 16.43% है। और कांस्टेंट प्राइस के बेसिस पे मध्य प्रदेश का जीडीपी ग्रोथ रेट कितना है? 7.06 परसेंटेज है। ठीक है, तो अब यहाँ पे आपको प्रीलिम्स में एक क्वेश्चन बन सकता है that what is the GDP growth rate of Madhya Pradesh on the basis of current year prices. और जब करंट ईयर प्राइसेस के बेसिस पे आपको जीडीपी ग्रोथ रेट पूछी जाएगी तो करेक्ट आंसर क्या होगा? 16.43 परसेंटेज। और जब आपको कांस्टेंट प्राइस के बेसिस पे पूछी जाएगी that what is the GDP growth rate of Madhya Pradesh on the basis of constant price year 2011-12, तो उस टाइम ग्रोथ रेट क्या होगी? 7.06 परसेंटेज होगी। क्लियर? फिर हमने एक टर्म और पढ़ा था, अगर आपको ध्यान हो, हमने पढ़ा था फिस्कल डेफिसिट। तो जब हम मध्य प्रदेश में फिस्कल डेफिसिट की बात करते हैं, मध्य प्रदेश स्टेट की, तो मध्य प्रदेश स्टेट का एमपी का जो टोटल फिस्कल डेफिसिट है एज पर इकोनॉमिक सर्वे 2022-23, इसके अकॉर्डिंग टोटल कितना फिस्कल डेफिसिट है? 52,511 करोड़ रुपीस। ये टोटल फिस्कल डेफिसिट है, यानी सरकार ने क्या किया है, अपने एक्सपेंडिचर्स को पूरा करने के लिए अभी तक इतना लोन लिया हुआ है, इतना गैप है सरकार के एक्सपेंडिचर और सरकार की इनकम के बीच में, कितना है? 52,511 करोड़ रुपीस। क्लियर? अब यहाँ पे एक टर्म आपको दिख रहा होगा एज पर इकोनॉमिक सर्वे 2022-23। समझ लो ये इकोनॉमिक सर्वे होता क्या है, है ना। सरकार बजट पेश करती है, ठीक है। जैसे मान लो अभी कौन सा ईयर चल रहा है, अभी चल रहा है 2024 टू 25, ठीक है। सरकार ने क्या किया, इस साल बजट बना दिया, ठीक, बजट बनाया। बजट में सरकार क्या मेंशन करती है कि हमारी इतनी इनकम है और हम इस इस तरह से डेवलपमेंट करेंगे, हेल्थ में ये पॉलिसी लॉन्च करेंगे, एजुकेशन के लिए ये स्कीम लेके आएँगे, ट्रांसपोर्टेशन के लिए ये प्रोजेक्ट लेके आएँगे। ऐसा सरकार ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए क्या करती है, फंड अलोकेट करती है, ठीक। अब 2024 टू 25 क्या हुआ, ईयर खत्म हो गया और फिर क्या आ गया, फर्स्ट फरवरी 2025। ये ईयर कब खत्म हो रहा है? थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2025 को। लेकिन बजट कब पेश होता है हमारे इंडिया में? फर्स्ट ऑफ फरवरी को। तो अब ईयर तो खत्म हो गया है, लेकिन सरकार को बजट पहले पेश करना पड़ेगा, ठीक है। सरकार बजट पेश करने से पहले फर्स्ट फरवरी 2025 को, उससे ठीक एक दिन पहले, यानी कि थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2025, इस दिन क्या करेगी सरकार? अपनी इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट पब्लिश करेगी। और ये इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट में क्या मेंशन होगा? सरकार ये बताएगी कि 2024-25 के लिए जो हमने बजट बनाया था, उसमें जो हमने फंड अलोकेट किए थे हर एक मिनिस्ट्री को, हर एक पर्टिकुलर पॉलिसी और प्रोग्राम्स के लिए, उससे क्या रिजल्ट निकले हैं, कितना डेवलपमेंट हुआ है। इसकी रिपोर्ट सरकार किस नाम से पब्लिश करती है? इकोनॉमिक सर्वे के नाम से पब्लिश करती है। और ये इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं पब्लिश करती, economic survey report state level पे स्टेट गवर्नमेंट भी पब्लिश करती है। तो, अ, जब मान लीजिए स्टेट गवर्नमेंट अपना बजट पेश करेगी, स्टेट गवर्नमेंट अपना बजट कब पेश करेगी? फरवरी के लास्ट में, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट फरवरी के फर्स्ट डे में। तो जब state government last day of February अपना स्टेट बजट पेश करेगी, तो उससे ठीक एक दिन पहले स्टेट गवर्नमेंट क्या पब्लिश करेगी? इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट, जिसमें यह मेंशन होगा कि पिछले साल सरकार ने जो बजट बनाया था उसको इंप्लीमेंट करने के बाद उसके क्या-क्या रिजल्ट निकले, क्या पॉजिटिव आउटकम्स थे, क्या नेगेटिव आउटकम्स थे, और उसको सरकार किस नाम से पब्लिश करती है? इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट के नाम से पब्लिश करती है, जिसमें कंप्लीट डेटा होता है। आप गूगल पे जाना, गूगल पे जाके टाइप करना Madhya Pradesh economic survey report, आपको एक पीडीएफ मिलेगी, almost three to four hundred pages की होगी। आप वो पीडीएफ ओपन करना, आपको उसमें हर एक सेक्टर का गवर्नमेंट का जो भी, आ, एनालिसिस है वो देखने मिल जाएगा कि सरकार ने कितना क्या इन्वेस्टमेंट किया, कितना क्या रिजल्ट निकला उससे। क्लियर? तो यहाँ तक जो बेसिकली फर्स्ट चैप्टर था उसका डिस्कशन हमने कंप्लीट किया। अब ये फर्स्ट चैप्टर बचा हुआ है। फर्स्ट चैप्टर में हमको कल शुरू करना है डिफरेंट सेक्टर्स का कंट्रीब्यूशन, कि एग्रीकल्चर सेक्टर का कितना कंट्रीब्यूशन है, इंडस्ट्रियल सेक्टर में कितनी ग्रोथ रेट है, मिनरल्स की कितनी ग्रोथ रेट है, ट्रैवल एंड टूरिज्म में मध्य प्रदेश में कितनी ग्रोथ रेट है, है ना। फिर apart from that Madhya Pradesh का परफॉर्मेंस क्या है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में। तो कुछ इसका स्पेसिफिक सेक्शन है जो कि हम सेक्टर वाइज कल डिस्कस करेंगे, है ना। और कल मैं आपको हैंड आउट दे दूंगा, अभी देखता हूं आ गए होंगे तो मैं अभी पहुंचा देता हूं, जिसमें दो तीन चैप्टर तो कवर अप हो जाएंगे। क्लियर? तो चलो, किसी का कोई क्वेश्चन है आज के लिए? घर जाके एक बार रिवाइज करना, कोई डाउट हो कल आके बिल्कुल पूछ लेना, क्योंकि इस चैप्टर में डेटा है तो ये चैप्टर थोड़ा बोरिंग होगा, है ना। और ये फर्स्ट चैप्टर में नहीं, मध्य प्रदेश के ऑलमोस्ट सभी चैप्टर में डेटा है, लेकिन आगे के चैप्टर में थोड़ा फैक्ट्स आ जाएंगे, है ना। वहां पे कुछ फैक्ट्स ऐसे होंगे जो स्टोरी के साथ होंगे या जहां पे कुछ ना कुछ बताने जैसा होगा। अब यहाँ पे अगर मध्य प्रदेश की जीडीपी 7.06 है तो वो है, उसमें कोई रीजन नहीं है, आपको वो सीधा क्या करना है, याद करना है, क्योंकि वहां पे आपको सीधे डेटा पूछा जाएगा और आपको सीधे आंसर करना है। क्लियर हुआ? चलो तो हम कल मिलते हैं, है ना। थैंक यू सो मच, जय हिंद।